Kuldeepak Yog में अगस्त की शुरुआत। कुलदीपक योग में मिलेगी किनको तरक्की? कुलदीपक योग में कौन कमाएँगे बेशुमार दौलत? कुलदीपक योग में किनका काम धंधा जबरदस्त चलेगा? कुलदीपक योग में तरक्की संग पैसा किनको मिलेगा? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। KAVITA RANA मेरे साथ आचार्य मयंक शर्मा जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद कविता जी, Dharm Gyan के सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
एक बार फिर लेकर हाजिर हैं, क्या कहता है आपका मासिक राशिफल। जी हाँ, बारह राशियों पर आधारित मासिक राशिफल, वो भी अगस्त माह का हम बना चुके हैं, अपलोड भी कर चुके हैं और आपने ज़रूर देख भी लिया होगा। लेकिन आज हम आपको ये बताने वाले हैं कि अगस्त की जो शुरुआत है वो कुलदीपक योग में हो रही है और इसी के चलते आपका जो काम धंधा है इस योग के चलते कैसा चलेगा। बारह की बारह राशियों को के लिए काम धंधे में अ, कितनी बड़ी उन्नति मिलने वाली है, आपकी तरक्की कितनी आपको मिलेगी इस कुलदीपक योग के चलते। तो बेसिकली ये जो वीडियो है आपकी पूरी तरह प्रोफेशनल लाइफ पर केंद्रित है। बारह राशियों के बारे में मयंक जी से जानेंगे, लेकिन आइए सबसे पहले कुलदीपक योग के बारे में जानते हैं, किस तरह से कुलदीपक योग हमारे कार्य क्षेत्र से जुड़ा होता है, हमारे कामकाज में इसकी कितनी बड़ी भूमिका देखी जा सकती है। बताएँ मयंक जी।
बिल्कुल कविता जी, देखिए ज्योतिष में तमाम तरह के राजयोग हैं और हजारों राजयोग हैं कविता जी, अगर हम देखने को लेके, चाहे शुभ हो या अशुभ हो, लेकिन जो मुख्य राजयोग होते हैं वो कुछ ही होते हैं जिसमें आपको ज़्यादा राज राजयोग का फलित मिलता है।
जी।
जैसे कि पंच महापुरुष राजयोग होते हैं जो कि पाँच ग्रहों से मिलकर बनते हैं, क्योंकि चर्चा करेंगे तो बहुत लंबा एपिसोड हो जाएगा, आज शॉर्ट में बोलेंगे। इसी तरीके से बुध शुक्र की युति होती है लक्ष्मी नारायण राजयोग की, जिसके बारे में बता दिया गया है। और आज चर्चा करेंगे गुरु मंगल की युति, यानी कि अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में गुरु मंगल एक साथ बन जाए तो कुल दीपक राजयोग बनता है। इसका मतलब क्या है कि ऐसे व्यक्ति अपने कुल में कुल का दीपक होता है, यानी कि कहते हैं ना कि आप अपने खानदान का नाम रोशन करते हैं, ना सिर्फ अपने परिवार का बल्कि पीढ़ी दर पीढ़ी का।
जी।
ये राजयोग जो है बहुत कम लोगों की कुंडली में बनता है। ध्यान देने वाली बात है दर्शकों, लगन कुंडली से ही केवल राजयोग नहीं बनते हैं। अगर आपकी कुंडली में लगन कुंडली में है गुरु मंगल एक साथ बैठे हैं तो उसकी नवांश कुंडली में भी शुभ स्थिति होनी चाहिए, दशमांश और चलित कुंडली में भी। अगर ये शुभ योग, ये सारे ग्रह वहाँ शुभ स्थिति में है तो यकीन मानिए आप अपने परिवार में एक ऐसे व्यक्ति होंगे जो पाँच पीढ़ी तक का नाम रोशन कर देंगे। तो ये इतना पावरफुल राजयोग माना जाता है कविता जी। वृषभ राशि में गुरु मंगल की युति है और अभी अगर इस मास की बात करें तो ये 26 अगस्त तक ये युति निरंतर बनी रहेगी, यानी कि तकरीबन तकरीबन पूरे महीने इसका असर देखा जा सकता है। तो इस राजयोग में क्या लाभ मिलते हैं? देखिए, गुरु जो ज्ञान का कारक है, धन का कारक है, और आपकी नौकरी व्यवसाय का कारक है, और मंगल ऊर्जा, साहस, हिम्मत, यानी कि गुरु जो आपको पैसा दे रहे हैं, शोहरत दे रहे हैं, धन दौलत दे रहे हैं, संतान दे रहे हैं, विद्या बुद्धि दे रहे हैं, और मंगल आपको साहस दे रहा है।
जी।
जब ये कॉम्बिनेशन बनता है तो चीजें ना, कहते हैं कि इंसान जो है पूरी दुनिया को जीत लेता है। आपने बहुत से सेलिब्रिटीज, बहुत से खिलाड़ी या बहुत से राजनेता देखे जो दुनिया पे राज करते हैं।
जी।
तो ये ऐसे राजयोग में पैदा होते हैं लोग जो ना सिर्फ अपने परिवार का, अपने राज्य का, अपने देश का नाम रोशन करते हैं। तो ऐसा ही ये ग्रह गोचर चल रहा है, गुरु मंगल की युति है, इसके चलते बाकी शनि स्वराशि में बैठे हैं। क्या कुछ फल मिलेगा बारह राशियों वालों को, खासकर करियर में? यहाँ चर्चा आज सिर्फ पैसा और आपकी नौकरी, जो एक मुख्य मुद्दा आज की डेट में है, इस पे चर्चा होगी।
बिल्कुल, तो मयंक जी ने जैसा कहा कि Kuldeepak Yog का यही जो ये पावरफुल योग है, किस प्रकार से आपके काम धंधे को बूम तक करेगा। आइए इसी पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे अपनी मेष राशि को।
कविता जी, मेष राशि वालों के लिए ये जो समय है, ये महीना काफी अच्छा रहेगा। धन दौलत के लिए, मान प्रतिष्ठा के लिए, काम कारोबार के लिए नई शुरुआत करना चाहते हैं तो ये गोल्डन पीरियड चल रहा है, क्योंकि अगले साल से साढ़े सात ही शुरू हो जाएगी भाई। तो इसी समय का पूर्ण लाभ उठा लीजिए। ये माह आप कोई भी प्रयास करना चाहते हैं तो कीजिए, और मेरी बात पे विश्वास करेंगे तो 16 अगस्त के बाद तो फिर आपकी कहना चाहिए ना, जो आप चाहेंगे वही होगा। हर तरीके से धन लाभ, नौकरी, व्यवसाय में उत्तम सुख समृद्धि की योग बनेंगे।
वृषभ राशि के लिए?
वृषभ राशि वाले अगर इस समय पे एक एड ऑन कर देता हूँ, बहुत से लोग पूछ भी रहे थे सर वाहन लेना है, तो उसके लिए बड़ा अच्छा समय चल रहा है भाई, वाहन ले सकते हैं, अच्छा समय है शुभ मुहूर्त में।
जी।
और काम कारोबार के लिए ये महीना आपके लिए अच्छा रहेगा। इस महीने धन लाभ के योग भी अच्छे, अ, मिलते हुए नजर आ रहे हैं। अगर आपको कोई शुरुआत ही करनी है तो 16 अगस्त से पहले कर लीजिए। अपनी नौकरी में परिवर्तन या बिजनेस में नई शुरुआत आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी और काम कारोबार के लिए भी अच्छा रहेगा। लेकिन क्या ध्यान देना है कि लापरवाही आपसे नहीं होनी चाहिए।
जी। चलिए, मेष वृषभ के बाद मिथुन की बारी आती है और जानते हैं कि इनके लिए Kuldeepak Yog इनके कामकाज के लिए कैसा रहेगा।
देखिए, मिथुन राशि वालों की बात करें तो मिथुन राशि वालों के लिए ये समय थोड़ा सा बेहतर रहेगा। लेकिन कब रहेगा बेहतर, ये मैं आपको बता दूं कि आपके प्रोफेशनली 16 अगस्त के बाद से आप बड़ा रिलैक्स महसूस करेंगे। वहाँ घरों की चाल, सूर्य की चाल बदलेगी, वो आपके लिए बहुत ही सुखद रहने वाली है। और कुल मिलाकर ये महीना सेकंड हाफ जो है आपके धन लाभ के लिए, आपकी नौकरी के लिए, बिजनेस के लिए बहुत अच्छा है।
जी। हम्म।
शुरुआती 16 दिन कार्यस्थल पर मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, कोशिश करें किसी से वाद विवाद ना हो।
कर्क राशि।
देखिए, कर्क राशि वालों के लिए कविता जी संपूर्ण मास बहुत उत्तम है, क्योंकि इस समय जो इनकी ग्रह स्थिति बनी हुई है वो पूरे महीने जो है बहुत ही शानदार रहेगी। और इस पूरे महीने में आप नौकरी हो, बिजनेस करते हैं, कोई भी काम करते हैं तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। मान प्रतिष्ठा भी आपकी बढ़ती हुई नजर आ रही है।
जी।
गुरु मंगल की युति में आप अचानक से धन लाभ कमा सकते हैं या आपका जो बिजनेस है अचानक से दो तीन गुना लाभ देगा।
सिंह राशि।
सिंह राशि वालों के लिए समय थोड़ा मिला जुला है। शुरुआती 16 दिन मैं कहूंगा कि भाई धन का निवेश ना करें किसी भी तरीके से, ना प्रॉपर्टी में ना गाड़ी में, कोई डील नहीं करनी है आपने। उसके बाद का समय आप पूर्ण लाभ उठाने का रहेगा, यानी कि शुरुआती 16 दिन आप प्लानिंग कीजिए, अपना काम ईमानदारी से कीजिए, सेहत का ध्यान रखिए, और अंतिम जो समय फिर आएगा आपका 16 तारीख के बाद से, वो आपका धन लाभ कमाने के लिए अच्छा है, मान प्रतिष्ठा के लिए भी अच्छा रहेगा, और साथ ही साथ आपके वैवाहिक जीवन में खुशियां तो संपूर्ण मास ही बनी रहेंगी।
चलिए सिंह के बाद आगे बढ़ते हुए और जानेंगे कन्या के बारे में।
कन्या राशि वालों, आ, समय जो दिखा रहा है ये शुरुआत बहुत ही शानदार रहेगी आपकी। आप महसूस करेंगे कि अगस्त मास के आते ही आपको अचानक से धन लाभ होगा, भाग्य साथ देगा, मनोकामना पूर्ण होगी, वाहन सुख की प्राप्ति होगी, काम कारोबार और धन लाभ अच्छा रहेगा। लेकिन सेकंड हाफ में सत्रह तारीख के बाद धन का निवेश नहीं करना चाहिए, धन हानि भी हो सकती है।
तुला के लिए मयंक जी।
तुला राशि वालों के लिए संपूर्ण मास पूरा बढ़िया है कविता जी। अब क्या करना है इनको इस समय, अगर आप कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जैसे बहुत से लोग प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, म्यूचुअल फंड लेना चाहते हैं या कहीं भी निवेश करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और 25 अगस्त तक पूर्ण लाभ ले सकते हैं, क्योंकि उसके बाद शुक्र नीच हो रहे हैं तो वो समय अच्छा नहीं है।
जी।
25 अगस्त तक का समय आपके लिए गोल्डन पीरियड है। काम कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, धन लाभ के लिए लाभ का इस समय का फायदा उठाइए।
वृश्चिक राशि।
वृश्चिक राशि वालों, काफी अच्छी शुरुआत रहती हुई नजर आ रही है। संपूर्ण मास में आपको काफी अच्छा लाभ मिलेगा। शनि की ढैया का प्रभाव भी कम होगा और मान प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी, सेहत में सुधार होगा और नौकरी व्यवसाय में विशेष फायदा होता हुआ नजर आ रहा है और धन लाभ भी होगा। लेकिन सूर्य शनि का समसप्तक राजयोग है भाई, तो ना घर पे ना दफ्तर में विवाद से बचें, क्योंकि वृश्चिक राशि वाले कविता जी बहुत जल्दी गुस्सा कर देते हैं, तो ये आपके नुकसान का कारण बन सकता है।
चलिए इसी के साथ धनु राशि।
धनु वो राशि है जो गोचर जो है ना काफी समय से परेशानियां चली हुई हैं। अब देखिए छठे भाव में गुरु मंगल हैं और इनको बड़ी परेशानी हो रही है यहाँ, और शुक्र बुध की युति से भी कोई खास लाभ नहीं मिलता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन फिर भी मेरा मानना है कि अगस्त का महीना जो है आपके लिए शुरुआती दस दिन आपको धन लाभ जरूर देगा और 16 तारीख के बाद क्या लाभ मिलेगा, आपका भाग्य चमकने लगेगा, वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा और आपके सभी रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे।
जी।
तो धनु राशि वालों के लिए एक तरीके से मानिए तो 16 अगस्त के बाद का समय हर लिहाज से अच्छा है।
चलिए मेष से लेके धनु के बारे में तो जान लिया इनका कामकाज कैसा चलेगा इसी Kuldeepak Yog में, और अब बारी आती है मकर की।
मकर राशि वालों, इस समय सेहत का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि ग्रह गोचर की स्थिति आपके लिए उत्तम नहीं है। पंचम, पंचम भाव में मंगल जरूर बैठे हैं, वो पेट संबंधी रोग दे रहे हैं। अष्टम भाव में आपके लक्ष्मी नारायण राजयोग चल रहा है, जिसका हम कहते हैं कि कोई विशेष लाभ नहीं मिलता है, यानी कि धन तो आता है पर अल्प लाभ मिलता है, क्योंकि अष्टम भाव जो है कविता जी, वहां पर कोई भी शुभ ग्रह अगर बैठ जाए तो वो लाभ कम देते हैं, हानि ज्यादा कर देते हैं।
जी।
तो मेरी सलाह यह है कि शुरुआती कम से कम आप बाईस तारीख तक तो धन का निवेश ना करें। इस समय धन संचय करके रखें। और जो सूर्य की स्थिति है वो भी आपके पार्टनर के साथ, लाइफ पार्टनर के साथ थोड़ा सा गड़बड़ दिखा रही है, तो थोड़ा सा भाई ध्यान ही रख के चलना होगा इस पूरे महीने। लेकिन फिर भी मैं एक आपको कहता हूँ कि आ, सेहत का पूरे महीने ध्यान रखना है, संबंधों का पूरे महीने ध्यान रखना है।
जी। हम्म।
धन लाभ जो है आपको वो 24 अगस्त तक थोड़ा थोड़ा होगा। इस महीने कोई बहुत बड़े लाभ की उम्मीद ना करें, लेकिन पहले से बेहतर जरूर रहेगा।
मीन राशि, माफ कीजिए, कुंभ राशि।
कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए समय अच्छा है। ये साढ़े साती होने के बावजूद ये महीना आपके लिए देखिए, गुरु मंगल की युति आपको कार्य व्यवसाय में सफलता दिला रही है, आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ा रही है और धन दौलत भी दे रही है, ऐश्वर्य भी दे रही है।
जी।
शुक्र बुध की युति का लाभ उठा लीजिए 24 अगस्त तक। ये समय व्यापार के लिए, नौकरी के लिए और संबंधों के लिए बहुत ही अच्छा है। तो कुंभ राशि वालों को खुश होना चाहिए इस महीने में। आपकी मेहनत का जो रिजल्ट है वो आ, कहना चाहिए पॉजिटिव वे में आपको निश्चित रूप से मिलेगा।
और इसी के साथ मीन राशि वाले जितने जातक हैं उनकी मेहनत रंग ला पाएगी अगस्त में?
देखिए, मीन राशि वालों के लिए भी कविता जी थोड़ा सा समय चैलेंजेस भरा है।
हम्म।
लगन में राहु है, बारहवें भाव में शनि है और बुध और शुक्र की युति जो है इनके रोग और कर्ज को बढ़ा रही है, तो इनको भी थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा।
जी।
इस महीने की सलाह यह है कि भाई नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन से बचें, धन का निवेश ना करें, किसी को भी पैसा उधार मत दीजिए, अन्यथा वो पैसा जो है लंबे समय के लिए फंस जाएगा।
हम्म। जी।
और कुछ भी हालात जो आपके लिए बेहतर हो रहे हैं सत्रह अगस्त के बाद होंगे।
तो गुरु मंगल का यही Kuldeepak Yog और इसी योग में प्रोफेशनली अगस्त का महीना आपको कितनी ज़्यादा तरक्की देकर जा रहा है, आज ही हमने मयंक जी से जानने की कोशिश की।
जी।
उम्मीद करूंगी कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और इसी के साथ मुझे मयंक जी को दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।